नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टरली रिजल्ट की सीरीज चले तो क्वार्टर वन रिजल्ट के अंदर फ्राइडे के दिन एच एफ सी एल का F H L C L limited का क्वार्टर वन का रिजल्ट फ्राइडे के दिन आया था। रिजल्ट कैसे आया था और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल नहीं भूलिए। देखिए, हम पहले कंपनी का ओवरव्यू करेंगे, फिर इसका क्वार्टर वन रिजल्ट का ओवरव्यू करेंगे, फिर आगे trading सेशन कैसे रहने वाला उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, कंपनी के बारे में आपको एक्सप्लेन करूँ मोटा मोटा ओवरव्यू। कंपनी IT sector के यानी सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है टेलीकॉम ऑप्टिकल फाइबर केबल्स के अंदर, टेलीकॉम इक्विपमेंट के अंदर, टेलीकॉम नेटवर्क्स के अंदर, रेलवे टेलीकॉम नेटवर्क के अंदर, ठीक है, इस तरह के इक्विपमेंट प्रोवाइड करती है। बेसिकली कंपनी का काम ऑप्टिकल फाइबर के रिलेटेड जितने भी कार्य होता है, यानी जितना भी काम होता है, बैटरी मैनेजमेंट, सोलर पैनल, ठीक है ना, जो भी टेक्नोलॉजी यानी कनेक्टिविटी से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं उसके अंदर कंपनी काम करती है। ये कंपनी अच्छे खासे लार्ज सेगमेंट के अंदर काम करती है। तो आप ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं कंपनी का काम क्या है। तो चलिए समझते हैं क्वार्टर वन का रिजल्ट कैसा रहा और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। अब देखिए H F C L limited, तो ये nse bse दोनों पर इसका जो क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था जुलाई 2022, तो देखिए बाजार बंद होने का इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था। तो रिजल्ट में किसी तरह की कोई अनाउंसमेंट तो है नहीं, इन्होंने कुछ बोर्ड ऑफ मेंबर की रीअपॉइंटमेंट हुई है, यानी कि बोर्ड ऑफ मेंबर को इन्होंने फेरबदल करा है, तो उसकी अपडेट दी इन्होंने क्वार्टर वन के रिजल्ट के अंदर अपनी। अब इसकी जो अर्निंग्स है वो करोड़ के अंदर है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं कैसा इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट। देखिए H F C L limited N S E B S E दोनों पर रजिस्टर्ड है ये। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है 9,424 करोड़ रुपए का। stock पी चल इसका 33.5 का, रिटर्न आर ओ सी इसका चल रहा है 19.2% का, बुक वैल्यू इसकी बीस रुपये तीन पैसे की है, रिटर्न ऑफ इक्विटी इसके 13.5% का है, डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया 0.22% का, और फेस वैल्यू इसका एक रुपये का है। अब देखिए कंपनी की जो सेल ग्रोथ रेट है मीडियम की वो अच्छी है 10 साल के अंदर, यानी 15.21% है। बाकी रिटर्न ऑफ इक्विटी का माइनस में चल रहा है, कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ इसकी डाउनफॉल दिखा रही है बाकी अदर कंपनी के अकॉर्डिंग। तो हम बात करें जून क्वार्टर की, तो जून 2022, तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है एक हज़ार इक्यावन करोड़ रुपए की, ऑपरेशन प्रॉफिट निकल के एक सौ नौ करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकल के इक्यावन करोड़ रुपए का, अर्निंग पर शेयर निकल के आया जीरो पॉइंट सैंतीस रुपये का। अब लास्ट क्वार्टर से कंपेयर था मार्च 2022, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी एक हज़ार एक सौ तिरासी करोड़ रुपए की, वो घट के हुई है एक हज़ार इक्यावन करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट 124 करोड़ से घट के सीधा 109 करोड़ हुआ है, और नेट प्रॉफिट पैंसठ करोड़ से घट के सीधा इक्यावन करोड़ हुआ है, अर्निंग पर शेयर भी जीरो पॉइंट सैंतालीस से घट के जीरो पॉइंट सैंतीस हुआ है। तो आप देखिए 10% का डाउनफॉल देखने को मिला हमें, चाहे सेल हो चाहे operation profit, net profit, earning per share, सब में 10% का डाउनफॉल देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर बाई। अब लास्ट ईयर से कंपेयर करता है जून 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार दो सौ सात करोड़, वो घट के हुई है एक हज़ार इक्यावन करोड़। ऑपरेशन प्रॉफिट एक सौ छियासी करोड़ से घट के सीधा एक सौ नौ करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट अट्ठासी करोड़ से घट के सीधा इक्यावन करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी जीरो पॉइंट सिक्सटी एट से घट के सीधा जीरो पॉइंट थर्टी सेवन हुआ है। तो ये देखेंगे आप, ये रिवर क्वार्टर क्वार्टर में कंपेरिजन करते हैं तो ये देखिए सेल में operation profit, net profit, earning per share सब में डाउनफॉल देखने को मिला है। देखिए रिजल्ट है खराब, रिजल्ट अच्छा नहीं है, रिजल्ट खराब है। अब रिजल्ट का इंपैक्ट आपको कल के दिन देखने को मिला जब मार्केट ओपन होगी। अब इसके अंदर करना क्या आगे वो समझने से पहले पहले इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो जून 2022 इस क्वार्टर में टोटल सेल पर लास्ट क्वार्टर मार्च 2022 में प्रमोटर की होल्डिंग उनतालीस पॉइंट तेईस थी, वो घट के उनतालीस पॉइंट बीस हो गई है। और एफ I S की होल्डिंग भी छः पॉइंट छियासठ से बढ़ के सीधा छः पॉइंट इक्यासी हो गई है। और डी I S की होल्डिंग वन पॉइंट सतासी से बढ़ के सीधा टू पॉइंट जीरो थ्री हो गई है। पब्लिक की होल्डिंग अब हो चुकी है इक्यावन पॉइंट अठहत्तर हो चुकी है, अदर की होल्डिंग अट्ठारह हो चुकी है। तो इस क्वार्टर में क्या हुआ है, एफ I S और डी I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, ये थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। और बाकी प्रमोटर अपने अपनी होल्डिंग घटाई है, ये एक नेगेटिव पॉइंट है। बाकी एफ I S और डी एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, बढ़ाई है। बट ऑपरेशन जो सेल में डाउनफॉल देखने को मिला है, operation profit, net profit, earning per share सब में डाउनफॉल देखने को मिला है। मैं ये, ये रिवर क्वार्टर क्वार्टर वाइज तो रिजल्ट तो खराब है। अब बाजार में रिजल्ट आने से पहले इसका trading सेशन कैसा था वो समझते हैं। तो रिजल्ट आने से पहले शेयर ने ढाई परसेंट की गिरावट लगा के बंद हुआ, यानी टू पॉइंट तेईस परसेंट की गिरावट लगा के बंद हुआ फ्राइडे के दिन। ओपन होता है उनहत्तर रुपये नब्बे पैसे पे, हाई मारा इसने सत्तर रुपये बीस पैसे का, लो मारा इसने सड़सठ रुपये सत्तर पैसे का, फिफ्टी टू हाई का एक सौ एक रुपये पैंतीस पैसे का, फिफ्टी टू लो का इक्यावन रुपये पचपन पैसे का। पाँच दिन के अंदर तो इसने जीरो पॉइंट तिहत्तर परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर बीस परसेंट की गिरावट तेजी दिखा चुका है। सिक्स मंथ के अंदर ये साढ़े सोलह परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। ईयर टू डेट के अंदर भी ये साढ़े पंद्रह परसेंट की गिरावट दिखा चुका है, यानी अच्छी खासी गिरावट का डाउनफॉल देखने को मिला है। लास्ट एक मंथ के अंदर ही इसने बीस परसेंट की तेजी दिखाई है। अब रिजल्ट तो ख़राब है। अब रिजल्ट के अकॉर्डिंग ये चार्ट पे कहाँ सपोर्ट देखने को मिल रहा है वो समझते हैं। देखिए शेयर के अंदर एक डाउनफॉल देखने को मिला है, लगातार तीन दिन से शेयर अच्छा खासा गिरावट दिखा रहा है, यानी बहत्तर रुपये का हाई बनाने का वहाँ से गिरावट दिखाई है। अब देखिए इसके अंदर करना क्या है, देखिए गिरावट तो इसमें लाजमी है, तो इसमें अगर आपके पास छोटा मोटा लॉस है तो निकल जाइए, क्योंकि इसने जो बेरिश हैमर कैंडल बनाई है अच्छे खासे बार के साथ बनाई है, अच्छे खासे वर्थ के साथ बनाई है, ये दे गिरावट को दमखम दिखा रहा है, यानी कि गिरावट इसमें अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ हुई है और आर एस I भी इसमें डाउनफॉल की तरफ ट्रेंड कर रहा है अब, यानी कि अभी के टाइम पे। तो अभी तो आप इसमें investment बिल्कुल नहीं करिएगा। अगर ये बासठ रुपये के लेवल पे आके रिबाउंड करता हूँ वहाँ से तो आप फिर से इसमें एंट्री कर सकते हैं, बट अगर बासठ रुपये का लेवल भी इसने डाउन करा तो फिर इसके अंदर आपको पचपन छप्पन रुपये के लेवल इसमें जल्दी देखने को मिलेंगे। अभी इसे अवॉइड करिए, इसे बिल्कुल बाय नहीं करना है, क्योंकि इसमें डाउनफॉल देखने को मिलेगा, ये गिरावट की तरफ दमखम दिखाएगा। और जल्दी अगर ये गिरावट दिखाता है तो साठ रुपये बासठ रुपये के लेवल पे वहाँ पे रिबाउंड होता है, वहाँ से रिबाउंड होता है तो आप फिर से एंट्री कर सकते हैं। अगर साठ बासठ का लेवल होल्ड नहीं करता तो ये पचपन बावन के लेवल पे आपको देखने को मिलेगा, जब आप इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं और investment के हिसाब से जब आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अभी के लिए आपको इसे अवॉइड करना है और बिल्कुल भी इसमें इन्वेस्ट नहीं करना है। I hope ये वीडियो आपकी यूजफुल है, प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.